हेलो फ्रेंड्स, आपके यूट्यूब चैनल MATHS WIZARD में आपका स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि जो भी चीज़ें चल रही है, क्या चल रहा है, टीचिंग से रिलेटेड क्या चल रहा है, क्या च-, नहीं चल रहा है। तो मेरी ऐसी पूरी कोशिश रहती है कि कुछ ना कुछ आपको जो है वो, अ, अपडेट्स दिया जाए। तो मैंने कुछ पॉइंट नोट डाउन किया। पीआरटी के रिजल्ट के बारे में बात करेंगे, आपका E M R S, P G T, T G T result, ये एग्ज़ाम डेट के बारे में बात करेंगे, केवीएस का जो टीजीटी और पीजीटी का फाइनल रिजल्ट है उसके बारे में बात करेंगे, और DSSSB की जो वैकेंसी पेंडिंग है काफ़ी दिनों से उसके बारे में भी बात करेंगे, और कुछ कुछ एडवाइस रहेगा, ठीक है, मतलब एक जो भी समझिए इसको, तो इसके बारे में बात करेंगे। तो आप इस वीडियो को जो है शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा ताकि आपका कोई भी पॉइंट जो है वो मिस ना हो। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना कोई देरी किए हुए जो है हम लोग आज इस पर इम्पॉर्टेंट बात करते हैं कि क्या-क्या जो चल, चल रही है वो उस पर हम लोग जो है बहुत ही डिटेल में बात करते हैं। जैसे कि आपको पता है कि मैं आपको अपने इस चैनल के माध्यम से आ, टीचिंग से रिलेटेड अपडेट प्रोवाइड करवाता हूँ, साथ ही साथ मैथमेटिक्स का जो भी मेरे पास नॉलेज है वो भी मैं आपके साथ शेयर करने की कोशिश करता हूँ। साथ ही साथ मैं भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करता हूँ। तो जो भी चीज़ें चल रही होती है, जो भी चीज़ें को मेरे को लगती है कि आपके साथ वो चीज़ शेयर करना चाहिए, तो मैं उसके साथ आपको शेयर करता हूँ। तो चलिए, मैंने कुछ पॉइंट नोट डाउन किया है, उसके बारे में हम लोग बारी-बारी से बात करते हैं। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं टीचिंग अपडेट्स के बारे में, क्या चल रहा है, क्या अभी चल रहा है हमारे टीचिंग सेक्टर में। KVS PRT result, देखिए सबसे तगड़ा टॉपिक, सबसे ज़्यादा रिसर्च किया वाला और सबसे अवेटेड रिजल्ट टीचिंग सेक्टर का अगर कोई रिजल्ट है तो फिलहाल वो है आपका KVS PRT का रिजल्ट। और KVS PRT का रिजल्ट कब आएगा शायद अभी तक किसी को नहीं पता एग्जैक्ट कि क्या पता है, और एग्जैक्ट उसी को पता होगा जो केवीएस ऑफिस में, केवीएस हेडक्वार्टर में या जि-, जिनके देख रेख में जो है आपका ये पूरा रिक्वायरमेंट का जो प्रोसेस होगा वो आपका पूरा चल रहा होगा, वही बता सकते हैं, एग्जैक्ट किसी को नहीं पता, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एक बात आप पॉजिटिविटी के साथ जोड़िए, देखिए आपको भी पता है, सभी को पता है, चाहे वो वैकेंसी से रिलेटेड वर्क हो, चाहे रिजल्ट का वर्क हो, सभी चीज़ें जो है इंडिया में जो है इलेक्शन के जब समय टाइम जो है आपका नियरेस्ट होता है तो काफ़ी चीज़ों में हम लोगों को जो है वो काफ़ी स्पीड देखने को मिलता है। तो जैसा कि आपको पता है केवीएस का पीआरटी का रिजल्ट पेंडिंग है, इसके इंटरव्यू भी नहीं हुए हैं और आपको पता है कि इसमें मैक्सिमम ट्वेंटी से लेकर के ट्वेंटी थाउजेंड से लेकर के अप्रोक्स ट्वेंटी थाउजेंड कैंडिडेट को जो है वो आ, मतलब आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। और इंटरव्यू के लिए जो बुलाया जाएगा तो एटलीस्ट वन से लेकर के एक से लेकर के डेढ़ महीना का टाइम जो है एटलीस्ट वो लगेगा। तो जो अभी आपका टाइम आपको पता है कि टू सभी आपका ये भी आपका सेंट्रल वैकेंसी है और सारा कुछ जो है आपका सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में आपका हो रहा है। तो आप जैसे जैसे इलेक्शन का समय आपका नज़दीक आएगा वैसे वैसे उनकी पूरी कोशिश रहेगी गवर्नमेंट की जो भी जो है आपका आ, मतलब एडवर्टीजमेंट है, जो भी प्रोसेसिंग में है, जिसके भी रिजल्ट नहीं आया है उसको जल्दी से दिया जाए। तो इन सब पॉसिबिलिटी के बेसिस पर ये कहा जा सकता है कि रिजल्ट तो अब तो आ जाना चाहिए, बट फिर भी कब एग्जैक्ट आएगा वो किसी को नहीं पता। बीच बीच में इससे रिलेटेड कुछ आती है, जैसे बीच में आपका आपका एक विंडो ओपन हुआ था जिसमें आपका हुआ था कि आ, ये कि आपका आ, जिसका जो बीएड कैंडिडेट थे और जिसके पास डीएलएड था वो किए हुए थे तो उनके लिए खुला था, तो वहाँ से उस समय लगा था कि रिजल्ट बहुत जल्द आ जाएगा, लेकिन फिर फिर जो है फिर आपका वो रिजल्ट आपका ठंडा अवस्था में चला गया। फिर अचानक से आया था कि बहुत जल्द रिजल्ट आ जाएगा और 12 अक्टूबर, 10 या 12 अक्टूबर से आपका ये आपका इंटरव्यू भी स्टार्ट हो जाएंगे। फिर वो शांत पकड़ा था, बहुत सारा वीडियो भी आया था, फिर वो आपका ठंडा अवस्था में चला गया। तो यही देखिए जल्दी जल्दी अगर आना रहेगा तो बहुत जल्द आएगा, क्योंकि आ, क्योंकि आपको ऐसा नहीं है कि इसका इंटरव्यू हो चुका है। इंटरव्यू अगर हो गया होता तो इसके फाइनल रिजल्ट में आप कह सकते थे कि अगर आप ऐसा एग्ज्यूम कर रहे हैं कि इलेक्शन के आसपास में रिजल्ट आएगा तो आप इसको कह सकते थे कि ये आपका जो है जनवरी फरवरी तक आ सकता है। लेकिन अगर उनका मंशा है कि इसको इलेक्शन से पहले तक जो है जो भी कैंडिडेट है जिनका सिलेक्शन हुआ है उनको ज्वाइनिंग दे दिया जाए, तो इसका रिजल्ट जो है मतलब अब तो आ जाना चाहिए, क्योंकि एटलीस्ट अक्टूबर ऑनगोइंग है आपका, नवंबर दिसंबर आपका बच्चा, तो एटलीस्ट अब आ जाना चाहिए ताकि वो आ, मतलब अच्छे से ले ले और इलेक्शन के आचार संहिता लगने से पहले सब कुछ दे दे। तो ऐसा कुछ उम्मीद लगाई जा सकती है। और अगर रिजल्ट में डिले अगर होता है किसी कारणवश, किसी टेक्निकल, किसी को कोई पता नहीं, किसी को कुछ पता नहीं, तो ये वैकेंसी का रिजल्ट आपको जो है वो आ, मतलब लटक सकता है। और केवीएस का एडवर्टीजमेंट वैसे ही लेट से आया था और जिस टाइप से इन्होंने एग्ज़ाम लिया था ऐसा लगा था कि बहुत जल्द सब सारा प्रोसेस जो है आपका कंप्लीट हो जाएगा और सब कुछ क्लियर हो जाएगा, लेकिन एक बार वहाँ पर उन्होंने बहुत तेज़ी दिखाई, उसके बाद जो है ऐसा मतलब मध्यम चाल से चला कि न तो आपका टीजीटी पीजीटी का फाइनल रिजल्ट आया, ना तो KVS PRT का रिजल्ट आया, और कुछ कुछ रिजल्ट फाइनल रिजल्ट आ चुके हैं। लेकिन जो मेन जो टीचिंग सेक्टर की बात करते हैं, जैसे टीजीटी हो गया, पीजीटी हो गया, पीआरटी हो गया, इसका कोई अभी अभी तक कोई भी अता पता नहीं है। तो फिलहाल इसका यही अपडेट है कि अभी पॉजिटिविटी यही लगाया जा सकता है कि आएगा, बट इसका एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन नहीं है। तो इसमें यही है, देखिए हमेशा निगेटिविटी भरे माहौल में हमेशा पॉजिटिविटी सोचनी चाहिए। अगर आप केवीएस में आप अपीयर किए थे और आपके अच्छे खासे स्कोर थे, इंटरव्यू भी अभी बाकी है, तो आपको और भी अदर एग्जाम के अपॉर्चुनिटी अगर आपके पास है तो उसका भी प्रिपरेशन करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपके रिटर्न में बहुत अच्छे मार्क्स थे तो आपका सिलेक्शन हो ही जाएगा। हाँ, एक बहुत अच्छा चांसेज है कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा, लेकिन जब तक कहीं पर भी आपका फाइनल सिलेक्शन नहीं होता है तब तक आपको अपनी कंटिन्यूटी के साथ लगनी चाहिए, ठीक है। कोई भी आपको यही समझाएगा, कोई भी बात आपको आपको यही समझाने की कोशिश करेगा, लेकिन माइंड में इतना कुछ चल रहा होता है कि माइंड को शांत रखना, दिमाग को शांत रखना काफ़ी मुश्किल होता है। लेकिन इसका एक ही इलाज है कि और भी अदर अपॉर्चुनिटी अगर आपके पास अवेलेबल है और भी अदर मतलब और एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर सकते हो तो उसका करिए। एक्चुअली क्या होगा कि अगर आप अपने माइंड को बहुत ही आ, मतलब बिजी रखते हैं तो फालतू की चीज़ों में आपका वो ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं होगा। और अगर वो जो आप ऐसे ही सोचते रहते हैं, सिर्फ बैठ के सोचते रहते हैं, तो आपका माइंड डिप्रेशन वगैरह बहुत सारा थिंकिंग आपके माइंड में आता रहेगा। तो खुद को बिजी रखें, तो यही इसका उपाय है, ठीक है। और इसका रिज़ल्ट का यही जो जो मैंने बोला, ऐसे ही कुछ संभावनाएं चल रही है, बाकी एग्जैक्ट किसी को इन्फॉर्मेशन नहीं है। उसके बाद जो है आपका E M R S T G T P G T G T और P G T hostel warden और भी बहुत सारी इसकी वैकेंसी आई हुई है। तो इसकी वैकेंसी आई हुई थी, पीजीटी का वैकेंसी का नोटिफिकेशन आपको जो है वो जून में ही आ गया था, जुलाई में आपका टीजीटी का आया हुआ था और इसके फॉर्म फिलअप जो है 18 अगस्त तक भरा गए थे। और उसके बाद जो है इसके साइट पर लगातार जो है आपको ये मतलब जो करेक्शन विंडो है आपका ओपन होगा वो ही आपको दिखा रहा है, ठीक है। बीच बीच में न्यूज़ आती ही रहती है। देखिए अभी का टाइम ऐसा है ना कि इन्फॉर्मेशन का फ्लो बहुत ज़्यादा है और जो चीज़ पर कोई भी मतलब कोई टॉपिक, कोई भी हॉट टॉपिक पर अगर आप सर्च करिएगा तो उस पर आपको कोई इतने सारे क्रिएटर हो चुके हैं, इतने सारे वीडियो बनाने वाले हो गए, क्योंकि कुछ ना कुछ आपको वीडियो मिल ही जाएगा। तो देखिए आपको ई एम आर एस से रिलेटेड कुछ भी होगा, ठीक है, कुछ भी अगर होता है तो आपको एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन आपको जो है इसके ऑफिशियल साइट पर मिलेगा, ठीक है। तो जैसे कि आपको पता है कि इसके फॉर्म फिलअप हो जाने के बाद आपका कुछ हाई कोर्ट का कुछ स्टे लगा हुआ था, तो कुछ उस स्टे हटा हुआ है, तो मतलब हटने का न्यूज़ आया हुआ था, तो मतलब ये मतलब लगा था, तो उसके बाद वो थोड़ा सा क्या हो गया, स्लो हो गया। फिर न्यूज़ आया कि वो ये हट गया और केस का कोई बेतुका मतलब जो केस किया गया है उसका कोई मतलब वो कोई उसका आधार भी नहीं है। इसीलिए नहीं आधार है क्योंकि सारा जो फंडिंग होता है एकलव्य विद्यालय का वो सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से होता है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट को ये पूरा अधिकार है, पूरा राइट है कि जो है वो वहाँ पर खुद से, क्योंकि खुद से जो है वो एम्प्लॉय को मतलब रिक्वायर करे, ठीक है, उसमें स्टेट गवर्नमेंट को। तो कोई भी केस होता है और वो अगर गलत है, उसके तथ्य गलत है, तो वो केस ज़्यादा टिकता नहीं है, एक दो हियरिंग में वो चीज़ ख़त्म हो जाता है, ठीक है। तो ऐसा कुछ है। और बीच में वहाँ पर जो कॉन्ट्रेक्चुअल स्टाफ जो कुछ काम कर रहे हैं तो, तो उनके बारे में भी मतलब कुछ कुछ गवर्नमेंट ने रिबेट दिया है, बट ऐसे तो मतलब रिबेट दिया है। और आपको अगर आप न्यूज़ में सुन रहे होंगे तो बहुत सारे आ, हमारे स्टेट झारखंड में भी, उड़ीसा में भी और भी जहाँ पर भी जो है S C S T student रहते हैं वहाँ पर बहुत सारे एकलव्य स्कूल खुले हैं, ओपन होने वाले हैं। और ये बात आपके बजट में भी आई हुई थी आई हुई थी और बजट भी पास हुआ था। तो ये इस बार यकीन मानिए कि इस बार क्योंकि इतने सारे स्कूल खुले हैं तो एम्प्लॉयमेंट मतलब एम्प्लॉयमेंट तो जनरेट होगा ही, उसके लिए स्टाफ का ज़रूरत पड़ेगा ही। तो इसीलिए तो एडवर्टीज एडवर्टीजमेंट आपका निकाला गया है ताकि जो है अच्छे से अच्छे टीचर्स को वहाँ पर हायर किया जाए और उनको दिया जाए। तो इन सब पॉजिटिविटी के साथ आप जो है वो आप ये उम्मीद कर सकते हैं कि इसका एग्ज़ाम होगा ही होगा, इसका एग्ज़ाम के कैंसिल होने की कोई पॉसिबिलिटी नहीं है, ठीक है। और बीच में वही हुआ था, तो मेरा जैसा जैसा लगता है कि जैसे कि पिछली बार आपका पिछले साल नवोदय का एग्ज़ाम हुआ था तो इसका उसका अभी जुलाई में आपका नोटिफिकेशन आया हुआ था और उसका एग्ज़ाम जो है वो नवंबर के लास्ट वीक में आपका हुआ था। तो इसके भी कुछ आपको जो है वो ऐसा ही कुछ देखने को मिल सकता है। ये भी कुछ संभावनाएं हैं, ये भी कुछ कुछ किसी तथ्यों के आधार पर ये बात कही जा रही है। तो इसका भी कुछ आपको अपडेट्स आएगा, हो सकता है इस मंथ के लास्ट लास्ट तक या करेक्शन विंडो आपको कुछ जल्द आपको देखने को मिलेंगे। करेक्शन विंडो आपका ओपन होगा, जैसे ही आपका करेक्शन विंडो EMRS से रिलेटेड ओपन होगा तो समझिए कि एक स्टेप फॉलो हुआ और एक एक आपका पॉजिटिव साइन रहेगा और तुरंत ये करेक्शन विंडो ओपन होगा। ये करेक्शन विंडो चार पाँच दिन ओपन हुआ, उसके बाद आपको जो है तुरंत आपको कुछ दिन ही दिनों के बाद ये नोटिफाई कर देंगे कि ये एग्जाम लेंगे। और दूसरी बात है कि ये एग्ज़ाम ऑफलाइन होना है तो एग्ज़ाम भी मतलब एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने में कोई कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि अगर ऑफ ऑनलाइन एग्ज़ाम होता तो क्या होता है कि बहुत सारे एग्ज़ाम चलते रहते हैं ऑनलाइन सेंटर में, तो वहाँ पर डेट्स लेना होता है, ये करना होता है, वो वो करना होता है। लेकिन इसके एग्ज़ाम ऑफलाइन है तो एक बार ये तुरंत डिसाइड होगा और तुरंत डिसाइड होकर के आपका एग्ज़ाम डेट हो जाएगा। तो एक बार करेक्शन विंडो ओपन होने दीजिए, ये कब होता है, लेकिन सारी इन्फॉर्मेशन आपको जो है इसके ऑफिशियल साइट पर मिलेंगे। कोई कितना भी वीडियो बना दे, कोई कितना भी कुछ बोल दे, उसके बोलने से कुछ नहीं होता जब तक, क्योंकि कुछ भी इन्फॉर्मेशन आती है तो किसी भी पार्टिकुलर साइट के, किसी भी पार्टिकुलर रिक्वायरमेंट एजेंसी के उसके ऑफिशियल साइट पर आती है, तो इसका भी जो डेट का जो भी शेड्यूल है आपके इसकी ऑफिशियल साइट पर मिलेगा। बाकी एक अच्छी खासी वैकेंसी है, अगर आप जॉबलेस हैं तो आप इसका तैयारी करते रहिए, ठीक है, क्योंकि इसमें भी अच्छे खासे फॉर्म गिरे हैं, तो आप आपकी तैयारी ही आपका सिलेक्शन का कारण बनेगी। लास्ट में आपको यही बोलेगा, कंटिन्यूटी के साथ लगे रहिए, वो तैयारी आपको एक ही एग्जाम में हेल्प नहीं करेगी, बहुत सारे एग्जाम में आपको हेल्प करेगी, ठीक है। इसके बाद KVS TGT PGT का फाइनल रिजल्ट, आपको पता है कि केवीएस का टीजीटी पीजीटी का ऑलरेडी रिटन एग्जाम हो चुका है आपका। ये इंटरव्यू भी हो चुका है, उसके फाइनल रिजल्ट पेंडिंग है। और एलडीसी के रिजल्ट मोस्टली एग्जाम जो आपका डिपार्टमेंट डिपार्टमेंटल एग्जामिनेशन हुए थे केवी के, उसके भी रिजल्ट आ चुके हैं। तो इसको भी आप इसको भी इलेक्शन से कनेक्ट कर सकते हैं क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट का आपका इलेक्शन है। तो आप देखते होंगे कि हर एक थ्री से फोर मंथ्स में जो है एक रोजगार मेला का आयोजन, एम्प्लॉयमेंट फेयर का आयोजन किया जाता है। उसमें fifty to sixteen thousand one one lakh के अराउंड में जो है वो उनको जो है वो दिया आ, मतलब उनको कॉलिंग मतलब अपॉइंटमेंट लेटर दिया जाता है, उनका ज्वाइनिंग करवाया जाता है। तो हो सकता है कि इसके सब सारे रिजल्ट पे हो और कुछ ही दिनों में आपको जो है वो दिसंबर जनवरी में फिर से आपका एक, या नवंबर में ही आपको जो है एक एम्प्लॉयमेंट फेयर का प्रधानमंत्री के द्वारा फिर से आयोजन हो और वहाँ से एक डंडा चले, वहाँ से मिनिस्ट्री को से ऑर्डर मिले केवीएस को कि जल्दी से रिजल्ट पब्लिश कीजिए और जल्दी से अपॉइंटमेंट लेटर बनाइए, और वहाँ से ऑर्डर मिले और तुरंत आपको जो है इसके रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। तो कहीं ना कहीं आप इसको इलेक्शन से कनेक्ट कर सकते हैं क्योंकि इलेक्शन के थोड़ा नज़दीक में काम कुछ होता है तो लगता है कि हाँ कुछ काम हुआ है, और इलेक्शन से पहले कुछ काम होता है तो ऐसा मेंटलिटी होता है कि काम नहीं हुआ है, ऐसा कुछ होता है। और इलेक्शन के नज़दीक में कोई अच्छा अच्छा काम होता है तो एक इलेक्शन का एक माहौल बनता है। तो ऐसे ही कुछ लॉजिक से आप कुछ चीज़ों को कनेक्ट कर सकते हैं। तो आपका नवंबर ऑल सॉरी अक्टूबर ऑनगोइंग है ही, तो नवंबर दिसंबर में तक इसके रिजल्ट आने के चांसेज है और कहीं ना कहीं आप इसको इलेक्शन से लिंकअप आप कर सकते हैं। बाकी जो होना होगा जो होगा वही होना, बट इसके रिजल्ट आपको जो है बहुत जल्द देखने को मिल सकते हैं, नवंबर दिसंबर तक आपको मिल सकते हैं। बाकी रिजल्ट कल आ जाए आज आ जाए किसी को एग्जैक्ट पता नहीं है। DSSSB की वैकेंसी भी काफ़ी साल से ही आपकी चल रही है कि DSSSB की वैकेंसी आएगी आएगी। बीच में आपका एक एडवर्टीजमेंट आया हुआ था, उसके बाद फिर लगा कि जल्द ही आपका जारी होगा, फिर ठंडा पड़ गया। तो इसको भी आप कहीं ना कहीं इलेक्शन से कनेक्ट कर सकते हैं कि वो भी शायद इलेक्शन का वेट कर रहे हैं वगैरह वगैरह, ठीक है, ताकि इलेक्शन से पहले वो नोटिफाई करे और समथिंग ऐसा कुछ दिखाए, ठीक है। तो आ, ऐसा सुनने में आता है कि आ, इसके एडवर्टीजमेंट रेडी हैं बट क्यों नहीं आ रहे हैं। और आपको पता है कि दिल्ली में हमेशा जो है आपकी गवर्नमेंट किसकी और किसी और की है और आपके वहाँ के जो गवर्नर है वो किसी और के हैं, तो हमेशा दोनों में जो है आपका कॉन्फ्लिक्ट चलते रहता है और कॉन्फ्लिक्ट चल चलते रहता है, तो जिसके कारण से जो काम पेंडिंग होता है उसके चलते उससे रिलेटेड जिसका भी काम होता है तो उसका उसको उसका खामियाजा भुगतना पड़ता है। तो ये भी कुछ कारण हो सकता है, इलेक्शन भी कारण हो सकता है। तो अगर आपको ये लेना है तो बस एक ही मूल मंत्र है कि आप कंटिन्यूटी के साथ लगे रहिए, क्योंकि वैकेंसी का आना, एग्ज़ाम का आना, ये हमारे इस हमारे कैंडिडेट के हाथ में नहीं होता है, ये ऑर्गेनाइजेशन के हाथ में होता है। वो जब चाहे नोटिफिकेशन निकाल दे, जब चाहे नोटिफिकेशन ना निकाले, जब चाहे एग्ज़ाम ले ले। हमारा काम होता है खुद को तैयार करते रहे, जब से ही नोटिफिकेशन आए खुद को तैयार मतलब फॉर्म फिलअप करे और जैसे ही एग्ज़ाम डेट आए। और आपको पता है कि हर एक एग्जाम में चाहे KVS हो और डी DSSSB में आपको एक अच्छी खासी कंपटीशन होती है, तो आप कंटिन्यूटी के साथ तैयारी में लगे रहे, इसका एक ही इलाज है। बाकी इसकी भी वैकेंसी जो है वो उम्मीद लगाई जा सकती है कि बहुत जल्द देखने को मिल सकती है आजू बाजू में, और थोड़ा लेट लतीफ़ भी हो सकता है, तो होने के लिए कुछ भी हो सकता है, बट एक उम्मीद जगाइए कि इलेक्शन है तो इसकी भी कुछ आने की संभावनाएं हैं। और वही एक ही बात फिर से बोलूँगा कि आपकी तैयारी ही आपके सिलेक्शन का कारण बन सकती है। आपके, आप तैयारी अगर नहीं करिएगा तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा, ठीक है, यही बात हो गया। फिर है कंटिन्यूटी इज इंपॉर्टेंट. अगर आप बीच में पढ़ाई को गैप कर देते हैं, पढ़ाई में अगर आप टाइम नहीं देते हैं, प्रैक्टिस को छोड़ देते हैं, अपने सब्जेक्ट को मजबूत करना छोड़ देते हैं, ऐसा नहीं है कि आप ten to twelve hour study करिए, at least two hour three hours आपका एक कंटिन्यूटी के साथ वो आपका बना रहना चाहिए। अगर आपका कंटिन्यूटी के साथ वो चीज़ बना रहेगा तो सारे चीज़ रिवीजन में होते हैं, आपके हैबिट में वो चीज़ रहती है। और अचानक से एडवर्टीजमेंट आता है तो जो है मतलब आप हाइपर हो जाते हैं और आप, आपको प्रॉब्लम क्रिएट होता है और आप कंटिन्यूटी के साथ नहीं दे पाते हैं। तो कहीं ना कहीं एक कंटिन्यूटी अगर आप प्रिपरेशन मोड में हैं तब तक आपकी कंटिन्यूटी बनी रहनी चाहिए जब तक कि आपका कहीं फाइनल सिलेक्शन ना हो। हमेशा निगेटिविटी भरे माहौल में आपको पॉजिटिविटी कुछ ना कुछ आपको निकालना है, तो कंटिन्यूटी आपका ब्रेक नहीं होना चाहिए, क्योंकि आपका प्रिपरेशन जो है आपको सिलेक्शन दिलवा के जाएगा। फिर से बोलूँगा, एग्ज़ाम के एडवर्टीजमेंट निकालना, एग्ज़ाम लेना हमारे हाथ में नहीं है, हमारे हाथ में है पेशेंस रखना, दिमाग को शांत रखना, कंटिन्यू प्रिपरेशन करते रहना, ठीक है। ये सब बातें बोलनी आसान होती है, बट इसके अलावा दूसरा ऑप्शन भी तो नहीं है, ठीक है। ऐसा तो नहीं है कि कोई चाहेगा तुरंत एडवर्टीजमेंट निकाल देगा और जल्दी से प्रोसेस कंप्लीट करवा देगा। ये तो किसी ऑर्गेनाइजेशन के हाथ में, वो जब चाहेंगे तभी वो निकालेंगे और जब प्रोसेस। तो अभी आपको माइंड को शांत रखना है और कंटिन्यूटी के साथ लगे रहना है, और साथ ही साथ कंटिन्यूटी आपको ब्रेक नहीं करना है, क्योंकि एक बार जो आपका पढ़ाई का जो लाइनअप होता है अगर वो ब्रेक हो जाता है तो कहीं ना कहीं फिर से लाइनअप होने में काफ़ी प्रॉब्लम। और कंपटीशन तो आजकल इतना तगड़ा है कि हर एक पोस्ट पर इतना फाइट है कि आपकी प्रिपरेशन अच्छी रही होगी और आपने कंटिन्यूटी ब्रेक कर दिया तो कहीं ना कहीं आपको काफ़ी प्रॉब्लम होगा। क्योंकि अगर आपने अच्छी खासी मेहनत की और सिलेक्शन अगर आपका नहीं होता है तो मैं इस बात को समझ सकता हूँ कि एग्ज़ाम का रिज़ल्ट नहीं आता है तो कितना दिमाग प्रेशर होता है और कैसा मूड ख़राब होता है, वो तो आप और हम जो भी प्रिपरेशन करते हैं वो हम लोग मतलब किसी एग्ज़ाम की शिद्दत से तैयारी करो उसमें आपका सिलेक्शन ना हो तो कैसा लगता है वो तो एक कैंडिडेट ही जान सकता है, दूसरा कोई उसको एक्सप्रेस नहीं कर सकता। और मैं भी समझ सकता हूँ, आप भी समझ सकते हैं कि क्या कैसे होता है। लास्ट में वही प्रिपरेशन इज इम्पॉर्टेंट, प्रिपरेशन ही है जो सिलेक्शन दिलवाएगा, दूसरा कोई भी चीज़ है जो है आपको सिलेक्शन नहीं दिलवाएगा। तो एक वेल माइंडसेट के साथ लगे रहे। ये जंग है और ये जंग तभी आपका फिनिश होगा जब तक कि आपका कहीं सिलेक्शन नहीं हो जाता। तो चीज़ें हैं चल रही है, फ्लो में चल रही है। और आपको पता है कि कोई भी चीज़ें हमारे देश में खासकर वैकेंसी से रिलेटेड टाइम टेबल से कोई भी काम नहीं होती। कुछ कुछ ऑर्गेनाइजेशन अभी बहुत ही अच्छे से रन कर रहे हैं, जैसे आप एसएससी को देख सकते हैं कि एडवर्टीजमेंट आना, अच्छे से एग्जाम होना, कंडक्ट होना, उसका ज्वाइनिंग होना बहुत ही अच्छे से हो जा रहा है। केवीएस भी बहुत पहले अच्छे से काम करता था, पता नहीं अभी क्या है, दिस है दैट है, नहीं पता। और ये पहली पहली बार आपका EMRS का हो रहा है तो थोड़ा सा लेट लतीफ़ होगा, बट इसका इस बार एग्जाम इसका होगा पक्का, ये मान लीजिए। बहुत सारे स्कूल ओपन है, तो यही सब कुछ, तो यही है, प्रिपरेशन आप करते रहिए और वही प्रिपरेशन आपको बहुत सारे एग्जाम में आपको जो है कहीं ना कहीं हेल्प कर देगा और वही प्रिपरेशन आपको कहीं ना कहीं सिलेक्शन, एक बार सिलेक्शन ले लीजिएगा, माइंड सेटअप हो जाएगा, दिमाग शांत हो जाएगा, फिर आपको DSSSB का तैयारी करना होगा। अगर आपका EMRS में हो गया तो KVS में चले जाइएगा, KVS में हो गया अगर आप DSSSB में DSSSB में जाना चाहते हैं तो वहाँ चले जाइएगा, स्टेट गवर्नमेंट का जॉब का एडवर्टीजमेंट आएगा तो वहाँ चले जाइएगा। तो फिलहाल कहीं ना कहीं अपने आप को सेटअप करना ज़रूरी है, उसके बाद आपका माइंड एकदम कंफर्टेबल हो जाएगा और आप हल्का सा भी पढ़ाई कीजिएगा तो उसमें भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो प्रिपरेशन करते रहिए और हमेशा निगेटिविटी भरे माहौल में पॉजिटिविटी हमेशा हम लोगों को सोचना चाहिए। तो यही सब कुछ पॉजिटिव न्यूज़ था जो कि मैं सोचा आपके साथ शेयर करूं। आई होप कि और कुछ कुछ मैं मैथ्स का शॉर्ट्स भी बना रहा हूँ तो आप उसको देखें समझें, उससे आपको वही टेन सेकेंड के ट्वेंटी सेकेंड के वीडियो में ही आपको बहुत सारे कॉन्सेप्ट देखने को मिलेंगे, जो कि जहाँ पर भी आपका मैथमेटिक्स का पोर्शन पूछा जाता है वो चीज़ आपको जो है वो क्या करेगा, हेल्प करेगा। साथ ही साथ कुछ कुछ क्वेश्चन भी मैं रीजनिंग का पोस्ट करता हूँ शॉर्ट्स में, तो उसका भी कमेंट दे, तो वो भी अगर आप आ, मतलब देते हैं तो कुछ ना कुछ आपका माइंड एक्टिव रहेगा, ठीक है। कहीं से भी आपको अच्छी चीज़ें डिलीवर हो रही है तो आपको उसको फॉलो करना चाहिए, ठीक है। बाकी तो और भी कुछ है ही, तो ये सब कुछ बातें थी, मैं सोचा आपके साथ शेयर करूं। ऐसे ही मैं आपके साथ है, जो भी चीज़ें चल रही है बीच बीच में आपके साथ आता रहूँगा और जो भी मेरे पास मैथमेटिक्स कंटेंट का आ, मतलब मेरे पास नॉलेज होगा मैं आपको प्रोवाइड करवाते रहूँगा, ठीक है। तो वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को से जो भी हेल्प मिला चैनल को आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम और व्हाट्सअप चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर जो भी इंफॉर्मेशन आता है वहाँ मैं हर एक दिन शेयर करता हूँ, ताकि पीडीएफ हो गया, किसी चीज़ का नोटिफिकेशन हो गया, कोई आपका कुछ आ गया तो उसको मैं शेयर करता हूँ और ये चीज़ शेयर करता हूँ ताकि आप हमेशा स्टे अपडेटेड रहे, कोई भी वैकेंसी कोई भी न्यूज़ आपसे मिस ना हो। तो ये सब कुछ बातें थी, आई होप कि वीडियो पसंद आया। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। We will meet in next video. Till जय हिंद, वंदे मातरम। Thank you friends, thank you for watching my video, thank you.